नबस्कार दोस्तों स्वागत है आपका अपनी यूट्यूब चैनल इंपोर्टेंट अमसे की वह संती में दोस्तों आज हम डियलेट सेकंड सेमिस्टर की तैयारी के एक्रम में मैट्स का नौवा वीडियो अपलोड करने जा रहे हैं इससे पहले मैट्स के नौव वीडियो आ आपके अच्छे समझ में जाए और इसी से समंधित अगर कोई भी प्रशन आए तो आप उसको गलत मत कीजिए वनना भी बात में आप यहीं को होगे कि यह तो मुझे समझ में नहीं है इसलिए वीडियो को ध्यान से देखिए पूरा लास तक देखे एक एक प्रस जितने भी समी का क्या है तो सबसे पहले तो यह समय के होते है वह समझ गया जब बायाँपच्छ दोनों बराबर हो उससे कहते हैं सर्व समी का ठीक है चली आगे देखते अब कि अब क्या थे तूई एक portion 3 बराबर 5 देखे यह दोनों तरफ बराबर नहीं है ठीक है यह दितर देखिए 2 bracket में x plus 1 दूसरे तरफ है 2x plus 2 आप इसको अगर solve करेंगे तो 2 के जब multiply करेंगे bracket के अंदर तो 2x plus 2 और इधर भी लिखा हूँ है 2x plus 2 मतलब LHS बराबर RHS left hand side equal to right hand side इसका मतलब सर्व समी का कौन सी हुई option number 2 समी करण x plus 7 equal to 9 में x का क्या मान है तो यह जो 7 है बराबर के उस तरफ भेद दीजे तो इधर plus में है इधर जाएगा minus में हो जाएगा तो 9 minus 7 बराबर 2 x की value आगई आपकी option number 1 x की value होगी 2 चलिए आगे बढ़ते हैं एकला प्रशन है निम लिखित में से समी करण कौन सी है ठीक है समी करण देख लिए क्या होती है सबसे पहली बात तो जिसमें छोटा या बड़ा का निसान लगाऊगा वो समी करण नहीं है ठीक है समी करण के लिए सबसे पहली जरूरी चीज़ है कि बराबर होना चाहिए ठीक है दूसरी चीज दोनों तरब LHS और RHS बराबर नहीं होना चाहिए वो होती है समी करण देखे 4X प्लस X स्क्वाइर और ये देखे X का X में गुड़ा करेंगे तो X स्क्वाइर प्लस 4X तो ये दोनों तो हो गए बराबर तो ये हुआ गया जो option number third ये हुई सर्व समी का और समी करण की बात करें समी करण है 3X प्लस 5 बराबर 8 समी करण बताया मैंने सबसे बहली बात हो समी करण बराबर का चिन होना चाहिए उपर से दोनों जो LHS है और RHS है बराबर नहीं होने चाहिए ठीक है वो होगी समी करण इसका option number सही है fourth चलिए आगे देखते है अगला प्रस्ट क्या है इसमें बताना है कि एक सर्व समी का है हाँ या ना 3X ब्रैकेट में X प्लस 1 बराबर 3X स्कॉरर प्लस 3X अगर हम इसको multiply करेंगे 3X का X में multiply करेंगे तो 3X स्कॉरर आजाएगा 3X को 1 में multiply करेंगे 3X आजाएगा तो 3X स्कॉरर प्लस 3X मतलब दोनों साइड बराबर है तो ये सर्व समी का है ठीक है इसमें पूछ रहे है इसको prove करना है तो prove करके आप दिखा दीजे सीधा जब इसको solve करेंगे दूसरा इस्टेप हाएगा 3X स्कॉरर प्लस 3X एक्वल टू और 3X स्कॉरर प्लस 3X दूसरी साइड पहले से दे रखा तो LHS बराबर RHS इसका मतलब है कि ये सर्व समी का है चले आगे देखते हैं अगला प्रशन है X स्कॉरर माइनस 1 एक्वल टू 4 देखे इसमें दोनों तरफ बराबर नहीं है ये तो आप समझ गए दोनों तरफ बराबर नहीं है अगर हम एक को इस तरफ ले जाएंगे तो 4 प्लस 1 5 हो जाएगा X स्कॉर बराबर 5 तो ये देखे दोनों बराबर नहीं है दोनों तरफ इसका मतलब यह सर्व समिका नहीं है यह क्या है? यह समी करण है आगे बढ़ते हैं एगला प्रशन है 5x-1 is equal to 14 तो 5x जो minus 1 है बराबर के उस तरफ ले जाएंगे इसको तो यह हो जाएगा प्लस में तो 5x बराबर 15 हो जाएगा और x की बराबर 15 upon 5 जाएगा मतलब 3 तो यह समी करण है देखे ठीके? दोनों तरफ बराबर नहीं है बीच में बराबर का निसान भी है समझे के? चलिए इसका मतलब है यह क्या है? यह समी करण है अगला प्रशन है यह प्रूव करना है तो a प्लस b वाला formula लगा दीजे a square plus b square plus 2 a b तो 2 x का square लोगा 4 x square 1 का square होगा 1 plus 2 a bोगा तो टू तू जा 4 4 x तो 4 x square plus 1 plus 4 x देखे यही सेम टू सेम है इसका मतलब यह सर्व समी का सर्व सम्का में RHS औ The LHS दोनों بराबर हो जाते है आगे बढ़ते हैं अगला है 3x प्लस 4 प्लस 8 प्लस 9x ये प्रूव करना एक समी करण है देखें ये 3x है और ये 9x है इधर 4 है इधर 8 है इसका मतलब आपको देखने में ही लग रहा कि दोनों बराबर नहीं है जब बराबर नहीं है तो ये सीधी सी बात है समी करण होंगे ले माइनस 8 ठीक है समझ गए चलिए अब इसको स्वाल कर लीजे 6x माइनस 4 आजाएगा 8 माइनस 4 ठीक है इसको अब स्वाल कर लीजे चाहे ऐसे ही पड़ा लीजे माइनस 4 रुबाए 6 इसका उत्तर आजाएगा तो ये समी करण है ये समझ गया आप चलिए आगे देखते है अगले प्रश्ण अगले प्रश्ण है मीरा ने गड़ित की पुस्तक खरीदने के लिए अपनी माँ से देखिए मान लीजे उसने अपनी मां से एकस रुपीज लिए थे एकस रुपीज उसने अपनी मां से लिए उसके पापा से उसने लिए पिताजी से लिए सो रुपै तो एकस प्लस सो और उसके पास कुल हो कितने गए देखो लिखा भी है डेड़ सो डेड़ सो हो गए अब मां से उसने कितने लिए वो आप निकाल लीजे तो X 1500-100 ठीक मां से उसने कितने रुपे लिए 50 रुपे लिए ठीक है ये समी करण के माध्यम से हल करना साब साब लिगा समी करण बना कर इस प्रस्ट कीजिए तो ये आपकी समी करण भी बन गई और उसने मां से कितने रुपे लिए वो भी इस प्रस्ट हो गया चलिए आगे देखते हैं अगला प्रस्ट समी करण X प्लस 7 इक्वल टू 14 तो सीधा जाए 7 को उस तरब भेज दिजे तो 14-7 उधर प्लस में तो इधर जाएगा तो माइनस में हो जाएगा उत्तर आपका आएगा 14-7 बराबर 7 उत्तर आपका 7 अगला प्रस्ट है 2X प्लस 5 इक्वल टू 13 तो 2X बराबर 13 पाँच को उस तरब भेजेंगे तो माइनस हो जाएगा जो 5 उस तरब भेजेंगे तो माइनस हुआ तो बचेगा 8 2X बराबर 8 अब X बराबर 8 बटे 2 इक्वल टू 4 उत्तर कितना आएगा 4 इसका उत्तर आएगा आगे बढ़ते है अगला प्रस्ट है प्रस्ट संख्या 8 X-9 इक्वल टू 3 इसको उल कर लिजे तो जब 9 को उस तरब ले जाएगे तो माइनस का उधर जाएगा तो प्लस का हो जाएगा X बराबर 12 उत्तर आजएगा चलिए आगे देखते हैं अगला प्रस्ट है तालिका बना कर सिद्ध कीजिए कि X प्लस 1 का होल स्क्वाइर इक्वल टू X स्क्वाइर प्लस 2 X प्लस 1 अब इसको हम तालिका बना कर सिद्ध करेंगे इसको चलिए ले चलते हैं आपको अपनी कॉपी पर देखिए ये हमने तालिका बना कर सिद्ध कर दिया है कि ये एक सर्वसमिका है देखिए X प्लस 1 का होल स्क्वाइर X स्क्वाइर प्लस 2 X प्लस 1 इन दोनों को प्रूव करना है कि यह सर्व समिका और तारिखा बनाकर तो सबसे पहले एक क्रमसंक्या का कॉलम को खीच लीजे X का मान का कॉलम को खीच लीजे और एक है X plus 1 होल स्कॉरे और दूसरी है X स्कॉरे प्लस 2X का प्लस 1 तो यह 4 कॉलम आपको खीचने है ठीक है, वही हमने यहां लिख दिया, अब यहां पर x की value 2 रख दीजे, ठीक है, तो 2 का square जब करेंगे, तो आएगा 4, प्लस है 2x, तो 2 टू जाओगा 4, और प्लस 1, अब इन सब को जोड़ेंगे, 4 प्लस 4 प्लस 1 एक्वाल टू 9, चलिए, 2 से तो समझ गये कि यह सर्व समिका है, अब अगला देखते हैं, अब हम value रखते हैं 5x की, तो 5 जब इसमें रखेंगे, तो 5 प्लस 1 हो गया 6, और 6 का square करे तो आएगा 5 रख रहे हैं value, तो इसमें 5 रखेंगे, तो 5 की value जब रखेंगे, तो 5 square होगा 25, प्लस 5, टू जाओगा 10, प्लस 1, 25 प्लस 10, प्लस 1, मतलब 25, 10, 35, प्लस 1, 36, मतलब हमने 5 से भी रखके देख लिया, तो दोनों में 36 आ रहा है, कम से कम 2 या 3, 4 कुछ भी आप सं square करेंगे, तो 11 into 11 हो गया, 121, अब इसमें लखके देखेंगे, 10 रखके देखेंगे, x की value, 10 रखके देखते हैं, तो 10 का square करेंगे, 100, और 2 into x है, मतलब 2 into 10 बराबर 20, प्लस 1, 100, प्लस 20, प्लस 1, बराबर 12, देखेंगे, इसी तरह 15 रखके देखेंगे, तो 15 से भी आपके दोनों बराबर आएंगे, इसका मतलब जब हर value रख रहे हैं, कोई भी value रख रहे हैं, तो दोनों बराबर आ रहे हैं, इसका मतलब ये क्या है, ये एक सर्व समीका है, ठीक है, समझ गए, अच्छे समझ गए होंगे, तालिका बनाकर भी समझ गए, चले आगे देखते हैं, अगले प्रेशनी की तरफ, प्रेशनी संके 10 है, 10 में भी वही है, तालिका बनाकर निष्ट कर से निकालिया कि प्रतिबंद 5x प्लस 4 एकॉल टू 3x प्लस 8, तता प्रतिबंद x, x प्लस 2, x स्कुरार प्लस 2x में कौन सा प्रतिबंद सर्वसमिका है, दोनों को उसी प्रकार त आलिका बनाकर आपको इस प्रस्ट करना पड़ेगा अगर आप देखने चाहते हैं तो चलिए मैं दिखा देता हूं आपको चलिए चलते हैं अपनी कॉपी पर तो जो पहली सर्व समिका दी गई थी कि यह है कि नहीं तो 5x प्लस 4 प्लस 3x प्लस 8 उसी तरह क्रम संख्या x का मान 5x प्लस 4 3x प्लस 8 इसके कॉलम बना लिजे 3 की वैल्यू रखें तो इसमें 3 की वैल्यू रखेंगे तो आएगा 19 और इसमें 3 की वैल्यू रखेंगे x बराबर 3 रखेंगे तो आएगा 17 जब x कमान 5 लेंगे जब इसमें 5 रखेंगे x की value तो आएगा 29 और इसमें जब 5 की value रखेंगे x की value 5 रखेंगे तो आएगा 23 जब 7 रखेंगे x की value तो 49 इसमें आएगा और इसमें 39 आएगा इसके मतलब देखें कि किसी में दोनों बराबर नहीं है LHS is not equal to RHS देखें ये 19 है ये 17 ये 29 है ये 23 है ये 49 है इसका मतलब दोनों में ये जो आपकी दी हुई है ये आपका सर्व समिका नहीं है ये समी करण है एक तरीके से ठीक है चले दूसरा वाला चेक करके देख लेते हैं दूसरा वाला है x x plus 2 x square plus 2 x तालिका बनाते हैं पहला कॉलम करम संक्या दूसरा x कमान x x plus 2 x square plus 2 x अब इसमें 2 की value रखेंगे तो इसमें 8 आ रहा है और इसमें भी 8 आ रहा है जब 4 की value रख रहा है x और x plus 2 में तो 24 आ रहा है और x square plus 2 x में जब 4 रख रहा है तो 24 आ रहा है मतलब इसमें क्या हो रहा है, इसमें कोई भी willy रखी जा रहा है, दोनों बराबर आ रहा है, इसका मतलब यह क्या है, यह सर्व समिका है, जो इससे उपर वाली थी, वो थी समी करण, ठीक है, समझ गए, उम्मीद करते हूँ, अच्छे समझ में आ गए, जब करते हैं, अच्छ प्लस टू एक्स सुरी यह तो यह आज का प्रश्न है थ्री एक्स प्लस फोर बराबर फोर एक्स प्लस टू सर्व समिका है यह नहीं इसका नीचे आप कमेंड बाक्स में कमेंड करके उत्तर जरूर बताएए आप जल्दवाजी में इसका उत्तर बत निकालेगा दो तीन चार वेल्यू तालिका बनाकर इस्पस्ट कर लिजेगा कि यह सर्व समिका है या नहीं इसका सही उत्तर आप नीचे कमेंड बाक्स में कमेंड कर दिए और चैनल पर नए तो चैनल को सब्स्क्राइब करके घंटे के शांद जरूर दबाएं हमारे फेस्बूक को जरूर फोलो करे description में link है और सारे वीडियो का link जितनी भी playlist है सारे subject की playlist मैं वीडियो में दे दूँगा description में आप वहाँ से जाकर सारे वीडियो को देखे ताकि आपके daily second semester में 95% दालने से कोई रोक न सके ओके दोस्तों चले मिलते हैं अगले वीडियो में तक लिए जय हिंद जय भारत